इन दिनों हमारे अधिकतर किसान भाइयों ने गेहूं की फसल की कटाई कर ली होगी और ज़्यादातर किसान भाइयों ने कंपाइन से कटाई करके भूसा बनाने वाली मशीन मतलब रीपर से भूसा भी बना लिया होगा। मगर कई हमारे किसान भाई खेत की जुताई करने के लिए गेहूं के अवशेष को जल्दीबाजी में आग लगा देते हैं, जो कि हमारी भूमि के लिए बहुत ही नुकसानदायक है, क्योंकि इन दिनों बारिश न होने के कारण और अधिक धूप पड़ने के कारण खेत बहुत ही सूख चुके हैं और गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और ऐसी गर्मी में अगर गेहूँ की नरी या गेहूँ के अवशेष को आग लगाते हैं तो वह खेत की ऊपरी लगभग एक से दो इंच तक मिट्टी गर्म होने के कारण आवश्यक पोषक तत्व जलकर नष्ट हो जाते हैं, जो कि हमारी ज़मीन के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। इसलिए किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि अगर संभव हो तो नरी वाले खेत में एक सिंचाई कर देना चाहिए और सिंचाई करने से जो भी नीचे पड़े अवशेष और पत्तियां जमीन में मिलकर मतलब गीली होने के कारण उनकी खाद बन जाती है, जिससे हमारी भूमि उपजाऊ बनी रहती है। और अगर सिंचाई की व्यवस्था ना हो तो फिर भी खेत की नरी या गेहूं का लांग नहीं जलाना चाहिए और हमें बारिश का इंतजार कर लेना चाहिए। जैसे कि एक या दो बारिश हो जाने पर काफ़ी पत्तियां जमीन में चिपक कर गल सड़ जाती हैं। और अगर बहुत ज़्यादा लांग हो तो बारिश या सिंचाई के बाद ही तुरंत आग लगाना चाहिए, जिससे कि ऊपर ऊपर का लांग जलता है, ना कि ज़मीन को कोई नुकसान होता है। मतलब जो नीचे पड़ी पत्तियां और अवशेष गीले होने के कारण जल नहीं पाते, जिससे भूमि को उपजाऊ बनाने में मदद करता है। क्योंकि आपने कई बार देखा होगा कि जिन खेतों में गर्मी में आग लगा दी जाती है, उन खेतों में धान की रोपाई के बाद या कोई दूसरी फसलों की बुआई के बाद अगर हम यूरिया की टॉप ड्रेसिंग करते हैं तो पहली खाद का असर बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। और बाद में हमारे किसान भाई कहते हैं कि पहली या दूसरी यूरिया डालने के बाद भी फसल में कोई भी फर्क नहीं दिखाई देता है। इसलिए किसान भाइयों को धान की फसल में तीन या चार बार यूरिया डालने की आवश्यकता पड़ जाती है। और इसी कारण हमारे किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि तेज गर्मी या सूखे खेतों में आग लगाकर मिट्टी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। तो किसान वीरों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और किसान भाइयों के साथ शेयर भी कर दीजिए और साथ में चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।